हलो मेरा नाम डॉक्टर दिपक केड़कर है मैं मनोविकार तक गया, सेक्स रोग तक गया, सम्मोहन तद्निया, नशामुकी तक गया, NLP ट्रेनर और कोच हूँ मैं आपको बताने वाला हूँ आज एंग्जाइटी, चिंता, डिप्रेशन, निराशा, और सम्मोहन उक्चा इसके बारे में आज करीपरीप एंग्जाइटी और डिप्रेशन, मतलब चिंता रोग और निराशा, ये बिमारी के काफी लोग परेशान है बिमारी से और उसके लिए दवाईयां मों ही और उसके साथ मांसुक्चा और सम्मोहन उक्चा ऎर्व जरूरी है, तो उसके लिए सम्मूहन उक्चा जो मैं आप य आपको पतांगो आपने वह प्रैक्टिस करो डिसको ये प्रदेम है उसको ये शेर करो पुझेक्ली इलाज कैसा करते ब्रेंगा इसली करने वाल हूं तो मैं बार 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 आप को ऐसा वो लूंगा कि रिलाक्स में इसका मतलब शिदिल करें शरीर, पूरा ढिला कर देना, मैं बार-बार-बार-बार बोलुँगा दीप, दीप मतलब गहरा, दीप इसका मतलब आप गहरी-गहरी सम्होन वस्ता में अंदर-अंदर जा रहे हैं और अंधरा-ंधरा आपको के सामने आ रहा है, ऐसी कलपना करना है, और स्लीप जब मैं बोल ऍायसा बोलते बोलते सम्मोण की प्रक्रिय है अब आप आरामकृसी में बैटे कुदू करेंगे आप सम्मोण ऌस्ता में जाएंगे और उसको डीप करना है गहराय में लेकर जाना है तो मैं एक से दस्त गिन्ती करूंगा और जैसे जैसे गिंती बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे सम्मोह नवस्ता और गहरी-गहरी आपकी होते जाएंगे और आप दीपडीफ सम्मोह नमस्ता में चले जाएंगे। और फिर आपको सूचना दूँगा। तो जी सूचना देने की है तो मैं आपको सुनाओंगा ही, जो सूचना हो। होता कहा है कि सम्मोह नमस्ता में conscious mind सो जाता है। और subconscious mind ऊपर सामने आता है, जैसा। और उसको हम सूचना देते हैं, subconscious mind रिसेप्ट युड़ेता है, कुछ भी बात उसको बुली तो उसका स्वीकार कर लेता है, subconscious mind, उसके पास में logic नहीं है, उसके पास में अच्छा बुरा नहीं है, सही गलत नहीं है, उसको जो भी बोला उसको, सही लगता, उसका स्वीकार कर लेता है, तो मैं आपके subconscious mind से बात करूँगा, और बाद में, फिर मैं आपको उसके साथ साथ visualize करने लगाँगा, तो आपने visualize करना है, मतलब उस समय देखना है, अपने आपको, अपने आपको सुनना है, आप जो बात्चित लोगों से कर रहे हो सुनना है, लोग आपसे जो बात्चित करते हो सुनने का है, और अपने आपको feel करने का है, जैसा मैं बुलूँगा, आपको खुशी लग रही है, happiness है, enthusiasm है, relaxed है, तो अपने आपको वो काम है, quiet है, आपको feel करने का है, तक आपको देखना है, सुनना है और feel करने का है, ठीक है न? तो अधिल साम करेंगे, पयार है तक आपको लेटना है, एक लिए डम relax, आखे बंद करना है, और पंजो है न, पैर के पंजो है ऐसे करो, और हाथ जो है, पैर के ऊपर हाथ रख दो, पर मेरी आवाज सुनो, दाकि कोई भी आवाज सुनने की नहीं, तुरी कोई भी आवाज के तरफ ध्यान देने का नहीं, पूरा बदन, रलाक्स, रलाक्स, रलाक्स करना है पहरों के अंगुथे रलाक्स करों, अंगुथे रलाक्स होगे, पहरों के तलवे रलाक्स करों, तलवे रलाक्स होगे पहरों के पंजे तलवे और अंगुठे रलाक्स होगे गुठने रलाक्स करो, गुठने रलाक्स होगे दोनो पहे रलाक्स करो, दोनो पहे रलाक्स होगे पेट रलाक्स करो, पेट रलाक्स हो गया, कमर रलाक्स करो, कमर रलाक्स हो गयी, पेट रलाक्स करो, पेट रलाक्स हो गयी, एंच सीना र credit कॉरो सीना हम खाए है। कंदे र credit कॉरो कंदें र historic कोंदें में दोनोनों हाथ र láks करो, जोनों खात र Lite के। गर्दन रिलाक्स करो, जबडा रिलाक्स करो, जबडा रिलाक्स करो, गाल रिलाक्स करो, आखे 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 रिलाक्स क तुरा सह पना प्राट करोग्य तुरा माथएष्म, पना चा Viya है पूरक्षी हे प्रेंट का उपार रांस सब्सक्रट बिंगी। c relax and now sleep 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 deep आप गयरी गयरी सम्मोन आस्ता में जा रहे हो डीप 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 जा रहे हो आप को के सामने अंधिरा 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 अचा रहा है और आप डीप डीप सम्मोन आस्ता में जा रहे हो मैं अभी एक से दस्त गिंती करूंगा जैसी जैसी गिंती बढ़ते जाएंगे वैसी वैसी आपकी सम्मोन आस्ता और गयरी गयरी होते जाएंगे और आप डीप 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 सम्मोन आस्ता में चले जाएंगे एक, दो, तीन, चार, गो दीपर and दीपर, पात, छे, सात, आत, तीन, बात, तीन, बात, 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 बात मैं अभी आपको कुछ सूचना देने जा रहा हूं, वह सूचना अच्छी तरह सुनना है, अभी आपका सबकॉंश्यस माइन बहुत रिसेप्टी हो चुका है, सबकॉंश्यस माइन मेरे सूचनाओं का पूरा स्वीकार करेंगा, मैं भी आपको कुछ सूचना देरा हूँ, वह सूचना का आपने स्वीकार करना है, आपको बहुत ही, शान्त शान्त, रिलाक्स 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 और बहुत ही अच्छा लग रहा है, आपको बहुती शान्त शान्त रिलाक्स रिलाक्स और बहुती अच्छा लग रहा है आपको बहुती शान्त शान्त रिलाक्स रिलाक्स और बहुती अच्छा लग रहा है आपको यह पता है कि जीवन जिने के समय काफी सारी समस्या आ सकती है जीवन जिने के समय काफी सारी समस्या आ सकती है आप शक्तिशालिय रूप से हर समस्या का सामना कर रहे हो आपको यह पता है कि जीवन जिने के समय काफी सारी समस्यां आ सकती है और वह समस्यां का सामना आप पुरे शक्तिशाली रूप से कर रहे हो आपको यह पता है कि जीवन जिने के समय काफी सारी समस्यां आ सकती है आप वह समस्या का सामना शक्तिशाली रूप से कर रहे हो रोज रात को आपको गहरी गहरी नीन आती जारेंगी और सुभव उटने के बाद में आपको बहुत ही फ्रेश लग रहा है अन्थूसियास्तिक लगा है, अन्रजेटिक लग रहा है रोज रात को आपको गहरी गहरी नीन आ रही है और सुभव उटने के बाद में आपको बहुत ही फ्रेश एंथूसियास्तिक अन्रजेटिक और बहुत खुशियां ऐसा माहूल आपको दिख रहा है और लग रहा है आप एकदम रिलाक्स्ट हो मन बहुत ही खुशी में है बहुत ही खुश है बहुत शान्त मन है और बहुत ही एनरजी वाला मन है आप बहुत ही रिलाक्स्ट फील कर रहे हो बहुत ही अच्छा लग रहा है बहुत ही खुश बहुत ही समागन बहुत ही रिलाक्स्ट ऐसा आपको लग रहा है रोज रात को आपको गहरी-गहरी निन आते जाएंगी और सुबह उठने के बाद में आपको बहुत ही फ्रेश फ्रेश लगेंगा अच्छा लगेंगा, एंथूजास्टिक लगेंगा, एनर्जेटिक लगेंगा मन में आपको खुशी आएं खुशी आ रही है कभी सारे दोस्तों सेया मिल रहे हूँ, काम कर रहे हो, भूम रहे हो, फ्रेश बहुत ही अच्छा लग रहा आप बहूत ही फंटास्टिक अभी आप लोगों के साथ में हैं तो कल्पना करूँ की आप कुछ लोगों के सामने खड़े हो बहुत ही खुश आप हो उनके साथ में बात्चीत कर रहे हो तो आपको ये देखना है कि वो कौन से कपड़े पहने उन्होंने आपने कौन से कपड़े पहने है वो कहां खड़े है वो पुरा देखो clear picture देखो कि कौन से जग़ पे आप खड़े है वो लोग आप से क्या बात्चीत कर रहे है वो सुनो आप क्या बात्चीत कर रहे है उनसे वो सुनो और आपको कैसा feel हो रहा है बहुत ही खुशियाँ बहुत ही joy, happiness, relaxed बहुत मजार है इतना आनन, बहुत ही आनन्दार है बहुत ही खुश अस़ बी अपको लग रहे है, जबरदस्त है, वाउ, वाउ, डुम्ने फिरने में, आप काम करने में बहुत ही मजा रहे है, सब काम आप वहत ही ताक्ष से कर रहे हो, उसाजास से कर रहे हो, खाना खाने में, घुमने फिरने में, बच्चों से बाक्षित करने में, बहुत मजार है, बढ़ाई करने में, बहुत मजार है, बहुत खुश नजरा रहे हैं, बहुत ही खुश ही लग रही है, तो लोगों के साथ में भी आप बहुत ही खुश हो, मजार है, वंडरफुल, कि जीके क्रहकर तुक्षिपसा कर सकता हूं constit कि यूज सब छीनिता कर सकता हूं भूसको लेन निकाल सकता हूं कि या कोई छीनतानिती चुछाने बड़ा है तो फोविश्याने वाला ।ो हमका पता अब वरत्मान में रहना है और वरत्मान में रहना है, बहुति खुष यहार लोगों के साथ में सिलिबरेट करना है, हशी मज़ा करना है अब बहुति मज़ा कर रहे ओ, बहुत खुष नजरा यह unpacking, आनन्दी हो, समाधानी और बहुति र remembered e रिलाक्स्ट, absorbing really, relaxed आप सुभा उटे हो तो बहुत ही खुश रहते हो काम पेजाते हो, खाना पिना करते हो, बच्चों से खेलते हो, बहुत मज़ा रहा है वेरी गुट अभी मैं आपको एक कलपना करने के लिए बोल रहा हूं कि आप एक बलून में बैठे हो बहुत ही कमफरड़ेबली आप बलून में बैठे हो मज़ा रहा है, बलून को एक खिड़की है और बलून के बहार एक और उमेश खड़ा है जो दूसरी उसके प्रतिकुरती है वो आपको जैसा चाहिए बैसा है बहुत ही खुश, सुट्साइट, रिलाक्स्ट, इंटिग्रिटी में ऐसा उमेश बाहर खड़ा है उसको आप देख रहे हो जैसा आइडियल आपको जो आइडियल चाहिए वो आइडियल उमेश बाहर है और वो भी खिड़की से गुबारे के अंदर, बलून के अंदर आ रहा है उसने कोशिश किया खिड़की से अंदर, अंदर उतर गया और वो आपके बदन में वो एक रूफ हो गया पूरा एक रूफ हो गया अभी आप बहुत नया उमेश बन गए हो एक नए हुमेश है, बहुत खुश है, बहुत रिलाक्स्ट है, हैपी है, तंटुष्ट है, मज़ा हाँ लाइफ में, अजौय कर रहा है लाइफ को, ऐसा उमेश, नए हुमेश बन चुका है. आपको बताईए कि आपको सबसे ज़्यादा खुशी जो होती है वो लोगों को मदद कर रहनी होती है लोगों के जिवन में जब आप कुछ मदद कर दे होती है तो आप ऐसे इंसान हो कि लोगों के जिवन में कुछ ना कुछ उनको चाहत जो उनकी है उसमें मदद कर रहे हो, उनको मिला के दे रहे हो, उसमें भी आपको बत मजार है, जवर्दस्ट, वंडरफुल, बहुत जवर्दस्ट, वो एक रूफ हो गया, विनाया ट्रांस्फॉर्म्ड उमेश्क तयार हो गया है, अभी मैं एक से तिंत गिंती कर जैसे जैसी गिंती बढ़ते जाएंगी, वैसी वैसी आपकी जो वावस्ता है, एन्थूजियाजम, एनरजी, उत्सा जो है और बढ़ता जाएंगा, और एक नया उमेश उभर के आएंगा, ट्रांस्फॉर्म बन नया, एक, दो, और तीन, पुरा नया उमेश बन चुका है, बहुत जवर्दस, अब ऐसी प्रैक्टिस आप रोज करते हो, तो बहुत फायदा उसका होगा, जवर्दस फायदा होगा, बहुत रिलाक्स, अभी मैं 3-1 तक उल्टी गिंती करूंगा, जैसी जैसी गिंती कम-कमदू यहेंगी, वैसे वैसे आपकी संभवन उस्ता खुल ज जागाने के बाद में आपको हैं ऐखे लेगा आपको अच्छा लगेगा तीन आखे दिरी खुलो दो और एक उठो जागां आखे खुलो जह लगेंगा भी आपको बहुत अच्छा लगेंगा खुशी लगेंगी मनके अंदर मजाएंगी एकड़ू छार बार रोज कर नी आ है सुबह दोपर को शाम को रात को एक हचार बार करेंगे ना टोटल तो आपको डिफिनेटली बिना दबाई का फायदा होगा एंग्जैटी और डिपरेशन में आपको भी चॉइस करना है कि चिंता युकत जिवन जिना कि चिंता मुकत जिवन जिने का है आपको रिलाक्स जिव आपकार होगा है एंग्जैटी की बिमारी है यह डिपरेशन है तो उनको यह वीडियो जरूर शेर किजेगा मेरा सपना है कि पूरा भारत देश यह मांसिक बिमारी उनसे क्लियर हो जाएगा तो एंग्जैटी डिपरेशन नाम की चीज़ी रहेंगे नहीं रोजए दिल लो लोगों को शेर करो मेरा यूटीब वीडियो बागे भी काफी वीडियो मैंने हिपनोस के बारे में डाले हुए वह फोबिया के सोशल एंग्जैटी पैनिक अटक्स उसके है फिर मोटापा कम करने के वीडियो मांसिक बिमारी के काफी सारे वीडियो है वीडियो लोगों को स सुनो शेयर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो ताकि एक अच्छा भारत बनाने में मैं खड़ा हूँ मेरे साथ में आप भी खड़े रहेंगे सो थैंक्यू वेरी मैच